सीरियल KAVYA की कहानी में आपने देखा ही डे वन से ही अधिराज और KAVYA की कितनी अच्छी बॉन्डिंग थी, कितने सारे इन दोनों के बीच में विलन आए, कितनी दूरियां आई, लेकिन हर बार यहाँ अधिराज के सपोर्ट में KAVYA खड़ी रही। लेकिन एक सिचुएशन ऐसी आई कि अधिराज KAVYA के साथ हमेशा हमेशा के लिए दूर हो गया। जब उसे पता चला कि KAVYA ने उसके और यहाँ पर KAVYA के होने वाले बच्चे को अबॉर्ट करवा दिया है, यही वजह बनी इनके रिश्ते की दूरियों की। लेकिन अब यहाँ पर खबर आ रही है राजीव की। जी हाँ, यहाँ KAVYA के जो पापा है तीन साल से एक बहुत बड़ा राज छुपा रहे हैं। जी हाँ, दरअसल यहाँ पर उन्हें पता था कि ये सब जो काम हो रहा है उसकी बेटी के साथ वो सीमा ने करवाया है। जी हाँ, और वो कुछ बोल नहीं पाए। राजीव यहाँ चुप इसलिए है क्योंकि सीमा ने उन्हें धमकी दी थी कि अभी तो तुम्हारी बेटी के बच्चे को मरवाया है, तुम्हारी बेटी को भी मरवा सकती हूँ और यहाँ उसके साथ और भी बुरा कर सकती हूँ। लेकिन KAVYA के पापा जो कि ऑलरेडी अपनी एक बच्ची को खो चुके हैं, वो अपनी दूसरी बच्ची को खोना नहीं चाहते थे, इसलिए यहाँ पर जो कुछ भी सीमा ने कहा चुपचाप वो यहाँ पर रह गए। और फाइनली अधिराज और KAVYA का रिश्ता उन्होंने यहाँ पर टूटने दिया, क्योंकि उसे पता था कि अगर ये दोनों साथ में रहे तो गिरिराज के कई और ऐसे नेता दोस्त हैं जिसकी वजह से KAVYA कभी ना कभी नई और मुश्किल में आएगी ही। और अब यही बात KAVYA के सामने आएगी जिसकी वजह से KAVYA को बहुत बड़ा झटका लगने वाला है। यानी कि शो के आगे आने वाले एपिसोड में आप सभी को अब नेक्स्ट लेवल अप वाले ड्रामे और धमाके आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इसी के साथ कुछ फैंस के कमेंट है जो कि यहाँ पर KAVYA और आदिराज को एक करने की बात कर रहे हैं। साथ ही साथ इस शो को प्यार भरा यहाँ चीज़ें।